Hello everyone, welcome to channel this is belalashique Emerging vets में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे IVRI के बारे में, किस बच्चों को अप्लाई करना चाहिए, उसकी रजिस्ट्रेशन कब तक लास्ट डेट है, कैसे अप्लाई करना है, नहीं करना है, या कैसे counselling होगा उसका, कब किसको counselling होगा, पेमेंट seat पे सेल्फ फाइनेंस seat है या नहीं है, मतलब सारी कंप्लीट बात करने वाले IVRI के बारे में। इसका मैं ऑलरेडी जो है 23 अगस्त से इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, तो जब नोटिस आया था उस समय मैं यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट पे डाल दिया था और मैं बोला था वीडियो जल्द जल्द बनाऊंगा, थोड़ा सा लेट हो गया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। 23 अगस्त इसका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, लास्ट डेट 6 सितंबर दे रखा है, लास्ट डेट 6 सितंबर दे रखा है, 23 अगस्त से स्टार्ट है। इसमें दो तरह से मतलब, अ, counselling जो है ऑनलाइन में भी इन्वॉल्व है और ऑफलाइन में इन्वॉल्व है। ऐसा कि मतलब जो लोग भी अभी रजिस्ट्रेशन हो रहा है 6 सितंबर तक जितने भी ऑल ओवर के सारे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। IVRI एक नेशनल इंस्टीट्यूट है, तो जो लोग भी अभी रजिस्ट्रेशन करेंगे 6 सितंबर तक सारे लोग का जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, उसके बेसिस पे मेरिट लिस्ट तैयार होगी। और जब मेरिट लिस्ट तैयार होगा तो वहाँ पे आपको जो है IVRI college जाना है, वहाँ पे उस बच्चे को एक रैंक लिस्ट प्रोवाइड, मतलब एक रैंक लिस्ट निकालेगा, रैंक लिस्ट का डेट दे रखा है, राउंड वन का रैंक लिस्ट निकालेगा कि इतने बच्चे को राउंड वन में बुला रहे हैं, तो उन सारे बच्चे को IVRI campus पहुंचना है। IVRI इज्जत नगर बरेली में है, वहाँ जाना है और वहाँ पे फिर जो है counselling seat allotment का प्रोसेस है वो ऑफलाइन होगा, ठीक है। तो वो कैसे जाना नहीं जाना वो सारी चीज़ें मैं फर्दर अपडेट कर दूंगा उस टाइम पे। और वो राउंड वन या राउंड, अगर राउंड वन में seat कंप्लीट हो जाती है तो फिर ठीक है, नहीं अगर seat कंप्लीट हो पाती, कोई seat बच जाती है, वैकेंट रह जाती है, तो फिर राउंड टू के लिए भी फर्दर जो है, लिस्ट निकालेगा कि इन सब बच्चों को राउंड टू में आना है। और राउंड टू का फिर लिस्ट निकालने के बाद एक सप्ताह के बाद जो है राउंड टू का counselling होगा ऑफलाइन में, तो आपको कॉलेज पहुँचना है। इसी तरीके से अगर, अ, फिर राउंड टू में भी कुछ seat वैकेंट बच जाता है तो मॉप अप राउंड भी होगा। तो तीन फेज में counselling होगी, ठीक है। फ्री seat के लिए जो भी, अ, जो टोटल 45 seat है, अ, 60 seat है, 60 seat में जो है 45 seat जो है फ्री seat है, 5 seat जो है वीसा के थ्रू फिल होगा, जो, अ, वीसा के थ्रू फिल होगा, और 8 seat जो है सेल्फ फाइनेंस seat है जिसकी fees साढ़े पाँच लाख रुपए है एक साल की, और 2 seat जो है एनआरआई seat है, ठीक है। तो पहले जो है 45 स्टूडेंट का जो counselling होगा वो, अ, फ्री seat वालों का होगा। उसके बाद जो है फिर जो लोग भी सेल्फ फाइनेंस का seat लेना चाहते हैं तो उसकी अलग से जब ये counselling, अ, फ्री seat वाला counselling ख़त्म हो जाएगा, seat फिल हो जाएगा कंप्लीट, तो उसके बाद पेमेंट seat का counselling स्टार्ट होगा। तो उसका जो है नोटिस आएगा, रैंक लिस्ट आएगा कितने बच्चों को पेमेंट seat के लिए बुलाया जा रहा है, फिर उन सारे बच्चों को एक सप्ताह के बाद counselling के लिए वहाँ पे कॉलेज बुलाया जाएगा। सारा डेट मैं अभी आपको बता रहा हूँ, स्क्रीन पे भी आपको शेयर कर दूंगा मैं। तो उसको वहाँ जाना है। फिर अगर जो अगर एक दो seat बच जाती है, इनकेस बच जाती है, तो फिर वापस से उसके लिए राउंड टू का लिस्ट निकालेगा। ल-, लिस्ट निकालने के एक सप्ताह के बाद फिर आपको कॉलेज पहुँचना है, ठीक है, सेल्फ फाइनेंस seat के लिए। तब तक जो है सेल्फ फाइनेंस का जो counselling है ये, अ, नवंबर दे रखा है, तो नवंबर हो जाएगा, तो यानी कि बहुत लेट हो जाएगा।
ठीक है, अब इसमें किसको पार्टिसिपेट करना चाहिए ये बताता हूँ। जे जो लोग भी फ्री seat लेना चाहते हैं, फ्री seat, और अगर जनरल कैटेगरी हो, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस, तो आपका अगर चालीस हज़ार या पैंतालीस हज़ार के आसपास, लास्ट टू लास्ट जो है फिफ्टी थाउजेंड के आस, तुम्हारा फिफ्टी थाउजेंड के अंदर अगर ऑल इंडिया रैंक है, जनरल हो, ईडब्ल्यूएस हो, ओबीसी हो, चाहे किसी भी स्टेट से हो, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो आप, कॉलेज मिलने का संभावना है। अगर आप forty thousand all India rank है तो हंड्रेड परसेंट कॉलेज मिल जाएगा एटी फाइव परसेंट कोटा के थ्रू। अगर फिफ्टी थाउजेंड के अंदर है तो भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, प्रोबेबिलिटी है कि तुमको यहाँ पे जो फ्री seat है वो फ्री seat आपको मिल जाए। अगर एस सी हो, एस टी हो, तो एक लाख सत्तर या अस्सी हज़ार के आसपास तुम्हारा ऑल इंडिया रैंक आ रहा है नीट में, तो तुमको यहाँ पे जो फ्री seat है आराम से मिल जाएगा। अगर दो लाख के आसपास तुम्हारा दो लाख के अंदर ऑल इंडिया रैंक है तो भी मैं बोलूँगा तुमको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। अगर कॉलेज लेना है तो बहुत बेस्ट कॉलेज है, VETERINARY का सबसे नंबर वन कॉलेज है, मतलब बेस्ट कॉलेज है, रिसर्च वगैरह के लिए, हायर स्टडीज़ के लिए सबसे बेस्ट है, तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन fees दो हज़ार रुपये है और counselling जो है वो आपको मतलब मेरिट लिस्ट आएगा, मेरिट लिस्ट में आपको बुलाया जाएगा, तो ऑफलाइन होगा, तो जाने आने का खर्चा लगेगा। अभी जो रजिस्ट्रेशन fees है वो दो हज़ार रुपये और कोई एक्स्ट्रा fees नहीं लगेगा, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे जो है मतलब ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, बहुत सारे बच्चे अभी भी नहीं किए हैं। जिन लोगों को भी रजिस्ट्रेशन करने में दिक्कत आती है, आप साइबर कैफ़े का हेल्प ले सकते हैं, या फिर मेरा paid membership plan ले सकते हो, या paid counselling का PLAN ले सकते हो। दोनों ही मतलब paid membership plan twelve fifty twelve fifty का है और paid counselling जो है, कंप्लीट paid counselling जो है सिक्स थाउजेंड का है, जो दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे जाके आप एनरोल हो सकते हो। एनरोल होने के बाद जो है मेरी टीम और मैं खुद आपको कांटेक्ट कर लूँगा, ठीक है। तो ये cutoff के बारे में बता दिया, एडमिशन कैसे होगा उसके बारे में बता दिया, किसको मतलब पार्टिसिपेट करना चाहिए, अब कैसे कैसे होगा वो मैं डेट दे रखा है, मैं आपको एक बार स्क्रीन पे बता देता हूँ। उससे पहले हाँ, जो लोग भी रजिस्ट्रेशन करोगे तो सारा रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपको जो टेंथ का ट्वेल्थ का मार्कशीट है और डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है, नीट का स्कोर कार्ड, नीट का एडमिट कार्ड, सारी चीज़, आधार कार्ड, इसके अलावा एक और मतलब आईडी कार्ड चाहिए, पासपोर्ट वगैरह या वोटर आईडी कार्ड या फिर पैन कार्ड वगैरह, वो भी अपलोड करना है। तो बहुत सारा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे चौदह पंद्रह टोटल जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। अगर आपको कैटेगरी का क्लेम कर रहे हो एस सी एस टी या O B C W S, तो वो भी आपको अपलोड करना है। सारा चीज़ यहाँ पे अपलोड करना है और सारा चीज़ अपलोड करने के बाद जो है आपका जो है फाइनल एप्लीकेशन होगा वो सबमिट हो जाएगा। तो वो उसका फिर पीडीएफ आपको जनरेट करना है, पीडीएफ निकल जाएगा। तो उस पीडीएफ के साथ साथ जो भी आप डॉक्यूमेंट्स जो है अपलोड किए हो यहाँ पे, उस सारे डॉक्यूमेंट्स का एक जिप फाइल बनाना है या आर ए आर फाइल बनाना है। उस सारे को ये फाइल बना के बनाने के बाद ईमेल पे सेंड करना, I V R I B B S C admission दो हज़ार चौबीस at the rate Gmail dot com ये ईमेल है। उस पर छः सितंबर से पहले सारे लोग को ये सारा चीज़ जो है ईमेल करना। अगर आप ईमेल नहीं कर पाते हो, मतलब रजिस्ट्रेशन कर लिए लेकिन ये सारा चीज़ जो है ईमेल नहीं कर पाते हो, तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन कैंसिल माना जाएगा और आपका जो है नाम मेरिट लिस्ट वगैरह में नहीं आएगा। इसीलिए रजिस्ट्रेशन करना जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट ईमेल जो दे रखा है प्रोस्पेक्टस में, वो उस पर ईमेल भी करना है। प्रोस्पेक्टस जो है मैं आपको Telegram channel पे अवेलेबल करा दूंगा, तो जो लोग नहीं ज्वाइन किए वो Telegram channel ज्वाइन कर लो, वहाँ पे प्रोस्पेक्टस आपको मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आप वेबसाइट पे भी आप डाउनलोड कर सकते हो।
तो इसका जो counselling का डेट दे रखा है, जो सबसे पहला जो रैंक लिस्ट या मेरिट लिस्ट जो तैयार होगा राउंड वन के लिए, वो 18 सितंबर को रिलीज़ होगा और 18 सितंबर को रिलीज़ होगा। आप देख लोगे कि आपका नाम मेरिट लिस्ट में आया है तो आप चाहे आप किसी भी स्टेट से हो, दिल्ली से हो या पंजाब से हो या हरियाणा या बिहार से, कहीं से भी हो आप, तो आपको एक हफ्ते का टाइम देगा। एक हफ्ते में आप ट्रेन टिकट वगैरह बुक कर सकते हो और राउंड वन का जो है counselling ऑफलाइन होगा जो IVRI कैंपस में होगा। तो आपको 26 सितंबर को वहाँ पे रिपोर्ट करना है, 26 सितंबर को रिपोर्ट करना है, वहाँ पे seat allotment allotment का जो प्रोसेस है वो ऑफलाइन होगा। इसी फिर अगर राउंड वन में अगर कोई seat खाली बच जाता है तो राउंड टू का वापस से मेरिट लिस्ट आएगा, नोटिस आएगा, नोटिफिकेशन। राउंड टू में किस बच्चों को बुलाया जा रहा है तो उसका फिर लिस्ट आएगा, तो वो लिस्ट जो है सत्ताईस सितंबर को आएगा और फिर आपको एक हफ्ते का टाइम दिया जाएगा। और राउंड टू का जो फिर आप जो लोग भी राउंड टू में मतलब नोटिस आया, जिन लोग का मेरिट लिस्ट आया, तो वो राउंड टू के counselling में पार्टिसिपेट करने के लिए जाएंगे और राउंड टू का counselling जो है सात अक्टूबर को होगा, सात अक्टूबर 2024 को होगा। वापस से अगर फिर भी राउंड टू में भी कोई seat अगर एक दो seat भी बच जाती है तो इस केस में वापस से नोटिस आएगा और मेरिट लिस्ट आएगा मॉपअप राउंड में उन बच्चों के लिए कि मतलब कौन सा बच्चे मॉपअप राउंड में अप्लाई मतलब आ सकते हैं counselling के लिए। तो आपको अब देखना है वेबसाइट पे वो लिस्ट में नाम अगर आपका है तो आपको फिर वापस ऑफलाइन counselling के लिए मॉपअप राउंड का जो counselling है उसके लिए बुलाया जाएगा पच्चीस अक्टूबर को, पच्चीस अक्टूबर को बुलाया जाएगा लास्ट। तो ये तीन फेज में counselling होगी, मतलब टोटल फोर्टी फाइव ही seat है बट तीन फेज में counselling होगी इसकी। तो जो लोग भी रजिस्ट्रेशन करोगे उसके हिसाब से मेरिट लिस्ट आएगा, मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, उसके हिसाब आपको कॉलेज वहाँ पर रिपोर्ट करना है, मतलब फिजिकली रिपोर्ट करना है और वहाँ पे अलॉटमेंट का प्रोसेस जो है वो ऑफलाइन होगा। इसके बाद जो है यहाँ पे total eight self finance seat है और दो एनआरआई seat है। तो एट सेल्फ फाइनेंस seat के लिए भी ऑल ओवर इंडिया से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट ईयर इसकी जो है साढ़े तीन सौ नंबर तक वाले को जनरल कैटेगरी से कॉलेज सेल्फ फाइनेंस के थ्रू seat मिला है। इस बार हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि जिसका साढ़े चार सौ के आसपास नंबर है उसको ये जो है सेल्फ फाइनेंस का seat IVRI में मिल सकता है। तो सेल्फ फाइनेंस का भी आपको ये counselling जब ऑफर हो जाएगी फ्री seat वाला, उसके बाद सेल्फ फाइनेंस का जो है रैंक लिस्ट आएगा, मेरिट लिस्ट आएगा कि इन बच्चों को सेल्फ फाइनेंस seat के लिए हम बुला रहे हैं। तो वो डेट जो है आपको छः नवंबर को डेट आएगा। जो लोग भी सेल्फ फाइनेंस seat के लिए एलिजिबल है, मतलब बुलाया जाएगा उन लोगों का छः सितंबर छः नवंबर का उनका डेट आएगा और आपको जो है सॉरी पच्चीस अक्टूबर का उसका डेट आ जाएगा। और राउंड वन counselling मतलब राउंड वन counselling मतलब आपको रिपोर्ट करना है, छः नवंबर को रिपोर्ट करना है। जो लोग भी पेमेंट seat के लिए राउंड वन का जो मेरिट लिस्ट आएगा उन छः पच्चीस अक्टूबर को आएगा और छः नवंबर को आपको वहाँ कॉलेज रिपोर्ट करना है और आपको seat जो है अलॉटमेंट का प्रोसेस ऑफलाइन वहाँ पे होगा। फिर अगर वापस से एक आध seat या कुछ सीटें खाली बच जाती है तो वापस से जो है सेल्फ फाइनेंस seat वालों के लिए दोबारा से नोटिस आएगा और उसमें मेरिट वो होगा उन बच्चों का कि आप लोगों को बुलाया जा रहा है, कुछ सीटें खाली बच जा रही है, तो उसका डेट जो है छः नवंबर को ही आएगा और फिर आपको जो है पहुंचना है चौदह नवंबर को। यानी कि हर बार जो आप पहले नाम लिस्ट आएगा कि आपको बुलाया जा रहा है counselling के लिए, तो एक सप्ताह का टाइम देगा। इसलिए क्योंकि पता है कि बाहर बहुत सारे मतलब यूपी के अलावा दूसरे स्टेट से भी बच्चे अप्लाई किए हैं, तो वहाँ आने के लिए डायरेक्ट एक एक दिन पहले तो फ्लाइट भी नहीं मिल पाता और ट्रेन भी नहीं मिलता, बहुत दिक्कत होती है। तो इसलिए एक हफ्ते का टाइम मिनिमम आठ से दस दिन का टाइम हर counselling में दिया है, जिससे आप आराम से टिकट वगैरह कंफर्म कर सकते हो और जो कॉलेज है वहाँ पहुँच सकते हो और जो सीट अलॉटमेंट का प्रोसेस है वो ऑफलाइन होगा। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो सारी चीज़ें प्रोस्पेक्टस में भी देख सकते हो। मैं यहाँ पे आप एक छोटा सा ब्रीफ इंस्ट्रक्शन दे दिया हूँ, कैसे कैसे होगा ये भी मैं बता दिया, cutoff किसको अप्लाई करना वो भी मैं बता दिया। सारे जितने भी बच्चे हैं जो नीट का एग्ज़ाम दिए थे ऑल ओवर इंडिया, जिसके मतलब मैं cutoff बता दिया, तो वो सारे लोग यहाँ पे एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बेस्ट कॉलेज है, जो फ्री सीट की ट्यूशन fees है साढ़े पाँच साढ़े sorry fifty eight thousand rupees है और जो पेमेंट सीट की ट्यूशन fees है वो एक साल की साढ़े पाँच लाख रुपए है। ठीक है, तो कॉलेज हॉस्टल वगैरह आपको जो गवर्नमेंट कॉलेज का बॉयज़ हॉस्टल को मिलेगा वही हॉस्टल पेमेंट सीट वालों को भी मिलेगा। काफ़ी अच्छा माहौल है, कैंपस भी बहुत ब्यूटीफुल कैंपस है और इसमें प्लेसमेंट वगैरह का सोचो ही नहीं। कोई भी कॉलेज से अगर गवर्नमेंट VETERINARY college से अगर किसी भी कॉलेज से आप ग्रेजुएट कर लेते हो, VETERINARY करते हो, तो जॉब आपको समझो रखा हुआ है, आराम से जॉब लग जाती है, किसी तरह का कोई स्ट्रगल करने की अभी इस फील्ड में कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और विषय की counselling या जो भी counselling है VETERINARY से रिलेटेड यहाँ पे सारी अपडेट तुमको मिलती रहेगी। अभी तक हरियाणा एमपी वगैरह का स्टार्ट नहीं हुआ, जैसे स्टार्ट होगा मैं वीडियो बना के डाल दूंगा। जिन लोगों को भी वीसीआई counselling की मतलब प्रीफरेंस लिस्ट वगैरह और counselling guidance चाहिए तो मेरा paid membership plan ले सकते हो, उसका डिस्क्रिप्शन लिंक नीचे दिया गया है। उसकी fees अभी कम है, ट्वेल्व फिफ्टी है, fees हो सकता है मे बी बढ़ जाए। और कंप्लीट counselling कराना चाहते हो तो उसकी fees छः हज़ार रुपये है, जिसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उसमें तुमको कुछ भी नहीं करना, सारा चीज़ है मैं और मेरी टीम मिलके करते हैं। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, धन्यवाद।